नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Astro sachin sikka. मैं आप सभी का अपने चैनल Astro Invite पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हम बात करने वाले हैं अपने चैनल Astro Invite पर 6 january 2024 का rashifal, 6 january 2024 horoscope. ये जानकारी चंद्र राशि यानी मून राशि पर आधारित होगी, मून साइन पर। हम बात करते हैं आपकी राशि की, उससे पहले जानते हैं आज सुबह का संक्षिप्त पंचांग। सूर्योदय होगा सात बज के तेरह मिनट पर, सूर्यास्त होगा पांच बज के अड़तीस मिनट पर। तिथि है कृष्ण पक्ष द्वादशी और नक्षत्र है स्वाति और वार है शनिवार, योग है घृति और चंद्र राशि तुला। अभिजीत मुहूर्त बारह बज के पाँच मिनट पीएम से बारह बज के छियालीस मिनट पीएम तक। राहु काल है नौ बज के उनचास मिनट एएम से दस बज के सात मिनट एएम तक। आज आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपना नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना टाइम ऑफ बर्थ, अपना प्लेस ऑफ बर्थ जरूर लिखें। हम आपके प्रश्नों का उत्तर देंगे। और एक प्रश्न भी लिखिएगा और आपके प्रश्नों का उत्तर जब हम लाइव आएंगे, लाइव सेशन में आपको देंगे। कमेंट बॉक्स में आप अपने date of birth, time of birth, place of birth के साथ साथ में सिर्फ एक चीज और लिखेंगे, Astro Invite. Astro Invite लिखने के बाद आप लिखेंगे अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना टाइम ऑफ बर्थ, अपना प्लेस ऑफ बर्थ और अंत में लिखेंगे जय श्री राम और अपना प्रश्न। जल्द ही हम आपका प्रश्न का उत्तर लाइव सेशन में आएंगे और लाइव सेशन में हम कब आएंगे इसकी जानकारी आपको अतिशीघ्र मिल जाएगी Youtube के हमारे माध्यम से। मेष राशि, आज का दिन जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है। आपको निश्चित रूप से एक दूसरे का साथ मिलेगा। आज आप थोड़ा रोमांटिक मूड में होंगे। पढ़ाई लिखाई के लिए समय बहुत अच्छा है। व्यापारियों का नया व्यापार करने वाला साझेदार मिलेगा। समय जमा पूंजी बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। शेयर मार्केट के लिए समय शुभ नहीं है। जुए के लिए समय शुभ नहीं है। आप अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखें। खाने पीने के मामले में सावधान रहें। रोजाना नियमित व्यायाम करते रहें। किसी महिला को ना सताएं। महिलाओं से अच्छा रिश्ता रखें। वृषभ राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है, श्रेष्ठ है। नौकरी करने वाले लोगों की समस्याओं का अंत होगा। घर बैठे बैठाए आपके कुछ काम बन जाएंगे नौकरी से जुड़े हुए। आपका आत्मविश्वास बहुत अच्छा होगा। स्वास्थ्य में सुधार होगा। मन में प्रसन्नता और उत्साह होगी। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग ले सकते हैं। व्यापार में लंबी दूरी की यात्रा कर सकते हैं। खिलाड़ी लोग खेल में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। मिथुन राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा, मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग ले सकते हैं। उन्नति के उद्देश्य से किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। खिलाड़ी लोग खेल कूद में अच्छा कर सकते हैं। कर्क राशि, आज का दिन तनाव और समस्याओं से मुक्ति पाने का है। परिवार के साथ आनंदित रहने का है। किसी सामाजिक कार्यक्रम या पारिवारिक उत्सव में भाग लेने का है। नया वाहन खरीदने के बारे में पैसा इकट्ठा हो जाएगा। माता पिता से आपको कुछ धन की प्राप्ति हो जाएगी। संबंध आपकी माता जी से अच्छे बने रहेंगे। आपकी जमा पूंजी बढ़ेगी। शुभ दिन है, उत्तम दिन है, कुछ कर सकते हैं आप, बढ़िया।
सिंह राशि, थकान और आलस के शिकार होंगे, आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, आपके द्वारा लिया गया हर एक कठिन निर्णय आपसे कड़ी मेहनत करवाएगा। जीवन साथी से रिश्ते मधुर रहेंगे, संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी, विद्यार्थी अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल रहेंगे। कन्या राशि, आज आप जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे कामों को करेंगे जो बहुत ही मुश्किल होंगे, छोटी बड़ी यात्राएं भी करेंगे, आर्थिक स्थिति सामान्य से बेहतर रहेगी, स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहिए। यदि आप वाहन खरीदने की योजना बना रहे हैं तो उसे स्थगित कर दें। तुला राशि, आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है, निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। सट्टेबाजी, शेयर मार्केट, जुआ, इन सब चीज़ों से दूर रहिएगा। आज आप आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर आपके लिए दिन अच्छा बीतेगा। महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लें, अच्छा रहेगा। वृश्चिक राशि, आपकी व्यय और आप, आपकी आय से अधिक होगा। खर्चे सोच समझ कर करिएगा। आपके छोटे भाई बहन आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। आपके जीवन साथी से आपके संबंधों में कड़वाहट आ सकती है, इसलिए वाद विवाद ज़्यादा ना बढ़े, वक्त पर ही लड़ाई शांत कर ले। घर का वातावरण प्रभावित रहेगा। आज का दिन स्वास्थ्य और निवेश के लिए शुभ नहीं है। धनु राशि, आज आपका व्यय बढ़ेगा, खर्चा बढ़ेगा। आज आपकी आय और व्यापार में दिन सामान्य है। प्रेम संबंध में निश्चित रूप से सुधार होगा। लंबी यात्राएं रद्द होंगी। यदि आप विद्यार्थी हैं तो आपके सहपाठी पढ़ाई लिखाई में आपकी सहायता करेंगे। यदि आप घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो उसे स्थगित कर दें। मकर राशि, आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, महत्वपूर्ण लोगों का साथ और सहयोग आपको मिलने वाला है। आपके कार्य की स्थिति बहुत ही बेहतर होगी। अध्ययन कार्यों में बच्चे एकाग्रचित होंगे। आपको जीवन साथी के नाम पर संपत्ति मिल सकती है। जीवन साथी की तरक्की से भी आप आगे बढ़ेंगे। आप थोड़ा व्यस्त रहेंगे, जीवन साथी के साथ आनंदित भी रहेंगे। कुंभ राशि, आज का दिन शुभ है। उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा। जीवन साथी से रिश्ते बिगड़ सकते हैं, सावधान रहिए वरना कड़वाहट बढ़ सकती है रिश्तों में। आपको संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। पुरस्कार आपको समाज में मिल सकता है, लेकिन कुछ मानसिक परेशानियां भी साथ साथ रहेंगी। मीन राशि, वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय सावधानी रखें, सतर्क रहें। किसी निवेश को करने से पहले सतर्क रहें। उल्टी सीधी जगह पर कोई निवेश ना करें। अपने जीवन साथी से तालमेल बिठा कर रखें। कुछ अनावश्यक तनाव आपको परेशान करेगा, बच्चों की चिंता परेशान करेगी। अनावश्यक वाद विवाद से बचे। आप भाग दौड़ में चोटिल भी हो सकते हैं या हो सकती है। और प्रेम के लिए आज का दिन ठीक रहेगा। कुल मिलाकर सभी बारह राशि वालों के लिए, के लिए दिन ठीक है, आनंदमय है। आप सभी लोग हनुमान जी की उपासना और शिव जी पर जलाभिषेक करिए, आपका मंगल ही मंगल होगा। और हनुमान जी की चालीसा सुबह शाम पढ़ेंगे तो और भी अच्छा है। अब बात करते हैं आज के महा उपाय की या आज की महा जानकारी की। शनिदेव किस चीज से खुश होते हैं? शनिदेव को जल्दी खुश करना है तो आपको शराब, मांसाहार को त्यागना होगा।
बरगद के पेड़ के नीचे मीठा जल देने से शनिदेव खुश होते हैं। हर मंगल और शनिवार को आपको हनुमान जी के मंदिर जाना चाहिए या फिर वहां पर लगे हुए बरगद के पेड़ पर जल चढ़ाना चाहिए। इससे भी आपको लाभ मिलेगा और बहुत सारी चीज़ें आपके जीवन से जो कष्ट है वो खत्म हो जाएंगे। तो ये उपाय थे आज के। उम्मीद करता हूँ ये सब आप तक पहुंच जाएंगे और आप इनको करके लाभ उठाएंगे। खुश रहिए, आनंद में रहिए, अपना काम करते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने काम को सही तरीके से करिए, आपको सफलता आज के दिन मिल जाएगी। हरिओम, नमस्कार। पैसा एक वो चीज है जिसकी जरूरत सबको है, गरीब को भी, अमीर को भी। जो अमीर है वो और अमीर बनना चाहता है, जो गरीब है उसकी तो मजबूरी है कि वो अमीर बनना ही चाहता है। आप कहीं छोटी नौकरी कर रहे हैं, आपकी सैलरी पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार है, आप चाहते हैं कि मेरी सैलरी लाखों हो जाए। मैं मेहनत तो लाखों वाली करता हूँ लेकिन लक्ष्मी फिर भी नहीं आती। आप बहुत बड़ा बिजनेस कर रहे हैं, करोड़ों का बिजनेस करते हैं, लेकिन करते करोड़ों का है, महीने के अंत में बचा पाते हैं हजारों में। देखने में बिजनेस बहुत बड़ा है लेकिन लक्ष्मी नहीं आती। तो आप सभी लोग जो लोग परेशान हैं कि मेहनत कर रहे हैं और लक्ष्मी जी नहीं आ रही हैं, लक्ष्मी जी रूठ गई हैं, यानी कि आते ही खर्चे तैयार होते हैं या हमारा बैंक बैलेंस जीरो होता जा रहा है, रोज कमाते हैं रोज खाते हैं, महीने के आखिर में खाली हो जाते हैं। तो ये पायराइट पत्थर आपके लिए है। ये पायराइट पत्थर जब आप गले में पहनेंगे, देखिए मैंने भी चैन में पहना हुआ है, तो ये पत्थर जो है लक्ष्मी को रोकता है। लक्ष्मी जी जो आएंगी उसको रोकेगा, उसको फिजूल में खर्च नहीं होने देगा। ये पत्थर आपने जो सौ रुपए की मेहनत करी है, हजार रुपए की मेहनत करी, तो आपको सौ में सौ रुपया मिले, आपकी मेहनत का पूरा फल दिलाता है। ये पत्थर जब आपके पास होता है तो आपकी तिजोरी खाली नहीं होती है, कभी भी तिजोरी खाली नहीं होगी। ये पत्थर माँ लक्ष्मी को सबसे प्रिय है। जिस जिस व्यक्ति के गले में ये पत्थर है या अंगूठी में ये पत्थर है, माँ लक्ष्मी उससे कभी नाराज नहीं हो सकती, माँ लक्ष्मी उससे कभी परेशान नहीं कर सकती। इस पत्थर को पहनने के बाद, और इसके साथ मैं आपको एक और फ्री पत्थर दे रहा हूँ, वन प्लस वन, एक चांदी के लॉकेट में होगा, एक लूज होगा। इसको अपनी तिजोरी में रख दीजिएगा, यकीन मानिए आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं होगी, पैसों से भरी रहेगी। तो इस पत्थर का सिर्फ एक ही फायदा नहीं, अनेक फायदे हैं, लेकिन अगर आप गरीब हैं तो ये पत्थर आपको अमीर जरूर बना सकता है। तो आज ही इस पत्थर को पहनिए, एल सिक्स लिखकर ऑर्डर करिए, यकीन मानिए इस पत्थर में वो दम है जो आपको बड़ा आदमी बना देगी। एल सिक्स लिखकर व्हाट्सएप करिए, पेमेंट करिए और एक के साथ एक पत्थर फ्री पाइए और जीवन में हमेशा हमेशा के लिए गरीबी को भूल जाइए। अभी ऑर्डर करिए, एल सिक्स लिखकर या फ़ोन करिए।